एहंकार हमेशा उसी इंसान को होता है जिसे बिना संगर्ष सक प्राप्थ हुआ हो जिसने अपनी मेनद से कुछ छांसिल क्या हो वही दूसरों की मेनद की कद्र कर सकता है देर से बनो पर जरूर कुछ बनो क्योंकि वक्त के साथ लोग खेरियत नहीं हैसियत मुझते हैं बुरे वक्त में कंदे पर रखा गया हाथ काम्याभी की तालियों से ज़्यादा मुल्यवान होता है बते हैं कि बुरे वक्त में कंदे पर रखा गया हाथ काम्याविक की तालियों से ज़्यादा मुल्लेवान होता है। जब जल गंदा होता है तो उसे हिलाते नहीं हैं बलकि सांद चोड़ देते हैं जिससे गंदगी अपने आप नीचे बैठ जाती है। इसी प्रकाद जीवन में परेशानी आने पर बेचैन होने की बजाए सांद रेकर विचार करें हल जरूर निकलेगा। प्रियास छोटा ही सही लेकिन लगातार होना चाहिए क्योंकि बारिस की बूंदे बले ही छोटी हो लेकिन उनका लगातार बरसना बड़ी बड़ी नदी का बहाओ बन चाता है। जिन्दगी के हर मोड से गुजरना चाहिए क्योंकि क्या पता कि देर से वनों मर्जलाग को इंत्यार कर रही हो क्योंकि वक्त के साथ लोग खेरियत नहीं हैसियत पूंचते हैं। बुरे वक्त में कंधों पर रखा हाथ काम्याबी की तालियों से ज़्यादा मुल्लिवान होता है। एहंकार उसी को होता है जिसे बिना संगर से सब प्राप्त हुआ है। जिसने अपनी मेंद से कुछ शांसिल किया है वही दूसरों की मेंद की कद्र कर सकता है। एहंकार हमेशा उसी इंसान को होता है जिसे बिना संगर सक प्राप्थ हुआ हो जिसने अपनी मेनद से कुछ हांसिल क्या हो वही दूसरों की मेनद की कद्र कर सकता है देर से बनो पर जरूर कुछ बनो क्योंकि वक्त के साथ लोग खेरियत नहीं हैसियत मुझते हैं बुरे वक्त में कंदे पर रखा गया हाथ काम्याभी की तालियों से ज़्यादा मुल्यवान होता है कि बुरे वक्त में कंदे पर रखा गया हाथ काम्याभी की तालियों से ज़्यादा मुल्लेवान होता है